कहा जाता है कि भाभी मां की तरह होती है, लेकिन jabalpur में एक युवक ने संपत्ति विवाद और पैसों के लालच में आकर रिश्तों की सभी मर्यादाएं लांघ दी और अपनी ही भाभी के साथ ऐसी हरकत कर दी जिसकी किसी को भी उम्मीद नहीं थी। दरअसल jabalpur में सोशल मीडिया पर इन दिनों एक महिला का नहाते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। इस महिला का ये वीडियो किसी और ने नहीं बल्कि उसके ही सगे देवर ने बनाया था। इतना ही नहीं, आरोपी ने अपनी भतीजी को भी नहीं बख्शा और उसके साथ भी ऐसी ही हरकत कर डाली। पुलिस के मुताबिक आरोपी ने न केवल वीडियो बनाया बल्कि वीडियो के आधार पर अपनी भाभी को ब्लैकमेल कर 50,000 रुपयों की मांग भी की। अपने देवर की इस हरकत के बाद महिला ने पुलिस को इस मामले की शिकायत कर दी। पुलिस ने महिला की शिकायत पर मामला दर्ज कर आरोपी देवर को गिरफ्तार भी किया, लेकिन अदालत से आरोपी देवर को जमानत मिल गई। पीड़ित महिला ने खुद अपनी आप बीती सुनाई है, आप भी सुनिए।
मेरी ये शिकायत है कि मेरा जो छोटा देवर है किशन बेन और उसके जो बड़ा वाला भाई है उसका गोपी बेन उर्फ सत्यनारायण, तो ये लोग ने मेरा एक साल से मेरा और मेरी बेटी का नहाने का वीडियो बनाए थे। तो उस चीज़ की मुझे जानकारी मिली तो मैंने पुलिस में कंप्लेन की। जब मैंने पुलिस में कंप्लेन करी तो उन्होंने मतलब मुझे धमकियां देना शुरू कर दी। उसमें मतलब एक साल का हम लोग का दोनों माँ बेटियों का वीडियो था, तो उस शिकायत को लेकर वो आज भी हमें परेशान करते हैं। और उसके बाद जब हम लोग ने कंप्लेन वापस ना लेने की वो करे तो लोगों ने आके हमारी दोनों गाड़ियां जला दी और गाड़ी जलाने के बावजूद भी हम लोग ने उसकी भी कंप्लेन नहीं करी। मैंने फिर एसपी ऑफिस में आवेदन भी दिया था मैंने कि ये लोग ने हम लोग के साथ ऐसा ऐसा किया ये था, तो उसकी भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। अभी 2 दिन पहले फिर उनकी बहन और उनकी मिसेस आके हम लोग माँ बेटी दोनों से मारपीट की और कल रात के 9 बजे वो घर में घुसा और मेरी बेटी के साथ उटपटांग हरकतें करने लगा। जब हम लोगों ने वो नहीं छोड़ा तो मैंने और मेरे दोनों बच्चों ने, लड़कों ने, हम लोगों ने उसको बच्ची को छुड़वाया। उसके बाद पूरे कपड़े ओपन हो गए थे मेरी बच्ची के, तो उसके कारण मैंने कल फिर रिपोर्ट डाली यहाँ पर। तो अभी भी मतलब कोई भी सुनवाई नहीं है। बस मुझे रात को कहीं इतने बजे आ जाओ मुलायजा करवाने, कहीं उतने बजे आ जाओ, बस मैं यही परेशान हो रही हूँ और इसी की मैं अभी तक चक्कर काट रही हूँ यहाँ पर।
ये मामला jabalpur के रांझी थाना क्षेत्र का है, जहां सर्रा पीपल में रहने वाली एक महिला का ससुराल पक्ष की पैतृक संपत्ति को लेकर अपने देवर से विवाद चल रहा है। उसी विवाद के चलते देवर ने इस घटिया हरकत को अंजाम दिया है। जमानत पर छूटने के बाद आरोपी देवर ने बदला लेने की नीयत से अपनी भाभी का नहाते हुए बनाया वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। वीडियो वायरल होने की खबर मिलते ही पीड़िता ने आरोपी देवर के खिलाफ पुलिस को शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की है।
ये आज से करीबन पिछले माह की बात है। ये 23/8/2021 की घटना है और फरियादिया श्रीमती मंजू बेन, ये सर्रा पीपर मरघटाई रोड रांझी में रहती हैं और ये थाने पर आकर इन्होंने एक रिपोर्ट बताई और जिस आधार पर इसके जो पति हैं मनोज बेन, उसका छोटा भाई यानी देवर, उसके विरुद्ध यह रिपोर्ट दर्ज कराई कि उसके देवर ने पूर्व में जो है जब ये महिला बाथरूम में नहा रही थी अपनी बच्ची के साथ में, तो उसने जो है चुपके से वीडियो बना लिया था और वीडियो बना करके जो है उसने उसी समय जो है ब्लैकमेल करने की कोशिश की थी। चूँकि पारिवारिक मामला था और परिवार का मामला होने से इन्होंने आपस में समझौता कर लिया था, लेकिन जब वह व्यक्ति जो है बीच में जब इस महिला का पति जेल चला गया और जेल जाने के दौरान जो है अभी पूर्व में 23/8/2021 को अनावेदक जो है देवर इसका, इसने 50,000 रुपयों की अवैध रूप से मांग की थी। फरियादिया द्वारा लिखाई गई रिपोर्ट पर धारा 384, 354 का 67, 67A IT act का प्रकरण पंजीबद्ध किया गया था और प्रकरण पंजीबद्ध करने के उपरांत जो है विवेचना पर अनावेदक आरोपी को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया गया था।
पुलिस का कहना है कि वो इस मामले की जांच कर रही है। अब देखना ये होगा कि पीड़िता को कब तक इस मामले में न्याय मिल पाता है।